नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं आरती आप सबका ARTI EDUCATION WORLD में स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज इस वीडियो में हम आपकी कक्षा छः से आठ तक की जो वर्कशीट आई है, वर्कशीट नंबर 74 यानी कि कार्यपत्रक 74 और जिसकी डेट है 29 सितंबर 2020, उसको पढ़ेंगे, समझेंगे। अगर उसमें कुछ करने को दिया है तो वो भी करेंगे। चलिए बच्चों, आपको पता है आपका बर्थडे आपके परिवार के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है ना। ऐसे ही जो हमारे महात्मा गांधी जी हैं, जो इनको हम बापू कहते हैं, उनका जन्मदिन देश और विश्व के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसी प्रकार कुछ तिथियां होती हैं जो देश और विश्व के लिए महत्वपूर्ण होती हैं। इन तिथियों के द्वारा लोग कुछ खास व्यक्तियों, कार्यों, विचारों को याद करते हैं। पता है आपको? बताओ अच्छा, गांधी जी का बर्थडे कब है? 2 अक्टूबर, ये लिखा हुआ है ना। तो देखो बच्चों, तो ऐसे ही और भी तिथियां हैं जिन जो खास कामों के लिए, खास आदमियों के लिए, खास विचारों के लिए होती हैं। प्रचार करते हैं, उनसे महत्व देते हैं या उसके संबंध में जागरूकता फैलाते हैं। ऐसी तिथि रखी गई है। अभी आप पढ़ोगे ना, आगे समझ में आएगा। जैसे कि हमारे देश में 15 अगस्त, आप समझ रहे हो ना, जैसे 15 अगस्त है, एक तिथि है, एक डेट है, और 26 जनवरी एक डेट है। और हम 15 अगस्त हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि 15 अगस्त को हम क्या मनाते हैं बताओ, जल्दी बताओ सोचकर। और 26 जनवरी को हम क्या मनाते हैं? 15 अगस्त को हम स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं और 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाते हैं। घर में उस माह का कैलेंडर बनाकर टांगिए जिसमें आपके माता-पिता का जन्मदिन पड़ता है और उसमें महत्वपूर्ण तिथियां भी अंकित करनी है। तो बच्चों, आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे कैलेंडर बनाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको कैलेंडर बनाना है। कैलेंडर बहुत ही सिंपल तरीके से बनाना है। यहाँ पे आपको क्या लिखना है, 7 तो ऐसे कॉलम बनाने हैं, ऐसे ऐसे 7, ठीक है, जिसमें कैसे होगा, संडे होगा, मंडे होगा, ट्यूसडे होगा, वेडनेसडे हो गया, इधर को ऐसे संडे मंडे करके आप 7 कॉलम बनाएंगे और ऐसे बनाएंगे फिर अपने 1 2 3, ठीक है बच्चों। इस तरीके से आप बनाएंगे अपना कैलेंडर। और जिस भी महीने में आपके मम्मी और पापा का बर्थडे आता है, अगर दोनों का एक महीने में आता है, सपोज उनका जन्मदिन आता है अक्टूबर में, तो एक ही महीने का बना लो। और अगर 2 महीनों में आता है, मान लो मम्मी का जुलाई में आता है, पापा का सितंबर में आता है, तो 2 महीनों का कैलेंडर बना लो। अब उसमें आपको एक तो अपने जो मम्मी, जिस दिन आपकी मम्मी या पापा का जन्मदिन है, मान लो आपके जो पापा हैं उनका जन्मदिन दस तारीख को आता है, ठीक है। मान लो दस तारीख को आता है तो एक तो दस को आप हाईलाइट करोगे क्योंकि आपके पापा का जन्मदिन है, और सितंबर महीने में मान लो आता है आपके पापा का जन्मदिन, तो सितंबर महीने के जितने भी और इम्पोर्टेंट दिन हैं उनको भी लिखोगे, और कोई छुट्टी आती है आपकी तो उसको भी लिख दोगे, ठीक है। अगर नहीं आती तो कोई बात नहीं, इस तरीके से लिखना है। और जिस जिस महीने में आपकी मम्मी का आता है उसमें भी जिस दिन आपकी मम्मी का है उसको हाईलाइट करना है, और, और कुछ महत्वपूर्ण दिन है उस उस महीने के तो वो भी लिखना है। कुछ नहीं करना आपको, ऐसे करना है, ठीक है। कैलेंडर बनाना है सिंपल सा। अच्छा, अब यहाँ पे क्या दिया है, शिक्षक दिवस किस दिनांक को था, ऊपर लिखिए और अपने प्रिय शिक्षक के लिए कुछ बातें कार्ड पर लिखिए। तो आपको क्या करना है बच्चों, यहाँ पर ऊपर लिखना है कब मनाया गया था। तो आप तो इसको भूल ही नहीं सकते क्योंकि पाँच सितंबर को होता है, क्या होता है पाँच सितंबर को? पाँच सितंबर को होता है शिक्षक दिवस। तो सबसे ऊपर तो आप पाँच सितंबर लिखिए इसमें, और आपको बनाना है सुंदर सा कार्ड, और कार्ड के अंदर लिखनी है अच्छी अच्छी बातें। तो आप इस तरीके से कार्ड बना लीजिए, चाहे अगर बना आप बना सकते हो, या फिर आप इस तरीके से कार्ड बना लीजिए, ठीक है। और अगर ऐसे नहीं बना सकते तो अपना जैसे भी आप कार्ड बना सकते हैं वैसे बना लेना, ठीक है। और उसके अंदर आप इस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे ये लिखा, जो बनाए हमें इंसान, दे हमें सही गलत का ज्ञान, ऐसे देश के निर्माताओं को सत सत प्रणाम, शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। या फिर आप कुछ और लिखना चाहते हैं, जैसे आप किसी मैडम की, किसी सर की तारीफ़ करना चाहते हैं कि मैम आप हमें बहुत पसंद हो, आप बहुत अच्छा पढ़ाती हो, आपका पढ़ाया हुआ हमें समझ में आता है, तो आप वो भी लिख सकते हो। लेकिन नीचे आपको हैप्पी टीचर्स डे या शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं लिखना है, ठीक है बच्चों, समझ में आ गया? वेरी गुड, इंटेलिजेंट बच्चे हो भाई तुम तो। चलिए अब क्या है, अब यहाँ पे दिया है दो अक्टूबर गांधी जी का जन्मदिन। महात्मा गांधी जी के जन्मदिन पर विश्व क्या मनाता है? अहिंसा दिवस मनाता है। अहिंसा जानते हो किसे कहते हैं? अहिंसा उसे कहते हैं जो इंसान लड़ता झगड़ता नहीं है। जब लड़ते झगड़ते नहीं हैं हम ना हम, तो उसको हम बोलते हैं अहिंसा, ठीक है। तो क्योंकि जो गांधी जी हैं उन्होंने अहिंसा का रास्ता नहीं अपनाया था, उन्होंने हिंसा का रास्ता नहीं अपनाया था, अहिंसा का अपनाया था। मतलब उन्होंने मार काट जैसे कुछ लोग थे लड़ा लड़के अपने देश को आज़ाद कराया, लेकिन महात्मा गांधी जी ने अहिंसा के रास्ते पर चले, कभी किसी से लड़ाई झगड़ा ना करके आंदोलन चलाए और देश को आज़ादी दिलाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। गांधी जी की कौन सी बातें आपको अच्छी लगती हैं, लिखिए, उनका चित्र भी बनाइए। जो भी आपको गांधी जी की बातें अच्छी लगती हैं उनको लिखना है और उनका चित्र बनाना है। तो बच्चों कैसे बनाएंगे आप?
आप इसका आंसर इस तरीके से लिखेंगे, गांधी जी मुझे इसलिए पसंद है क्योंकि वह हमेशा सच बोलते थे, यानी कि सत्य बोलते थे और हमेशा अहिंसा के रास्ते पर चलते थे, कभी किसी से लड़ाई नहीं करते थे। ठीक है बच्चों, ये आपको यहाँ पे लिख देना है, जो मैंने आपको बताया कहाँ पे लिखना है, ये आपको, ये आपको लिखना है यहाँ पे। गांधी जी का चित्र बनाना है, यहाँ पे चित्र लगाना है और ये लाइनें जो गांधी जी मुझे इसलिए पसंद है क्योंकि सच बोलते थे, अहिंसा के मार्ग पर चलते थे, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते थे, वो आप लिख देंगे यहाँ पर। ठीक है बच्चों, चलिए आप देखते हैं डियर स्टूडेंट्स क्या है और इसमें। चलिए अब दिए हैं कुछ तिथियां, कुछ यानी कि डेट जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, ये हमें याद करनी है। एक जनवरी को हम मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। नौ जनवरी को मनाते हैं प्रवासी भारतीय दिवस। प्रवासी कौन होते हैं? जो भारत में आ जाते हैं बाहर के लोग, उन्हें बोलते हैं प्रवासी। और दस जनवरी को मनाते हैं विश्व Hindi दिवस। ठीक है, Hindi दिवस मनाया जाता है। और बारह जनवरी को मनाते हैं राष्ट्रीय युवा दिवस। बच्चों, एक चौदह सितंबर को मनाते हैं Hindi दिवस, वो भारत का है, और जो विश्व का है, पूरा वर्ल्ड जो मनाता है वो दस जनवरी को है। ठीक है, चलिए और देखते हैं। चौबीस जनवरी को हम मनाते हैं राष्ट्रीय बालिका दिवस और पच्चीस जनवरी को मनाते हैं राष्ट्रीय पर्यटन और मतदाता दिवस। मतलब दो दिन है, एक तो पर्यटन जो घूमने फिरने का है और मतदाता जिस दिन वोट डाली जाती है वो पच्चीस जनवरी को। और तीस जनवरी को हम मनाते हैं शहीद दिवस। अट्ठाईस फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान विज्ञान दिवस मनाया जाता है। लेकिन इन्होंने हमसे क्वेश्चन किया है कि किसके जन्मदिन पर मनाया जाता है, तो हम बुद्धू थोड़ी ना है, हम बता देंगे ये मनाया जाता है सी वी रमन। किसके जन्मदिन पर मनाया जाता है? दोबारा लिख देती हूँ आप लोगों के लिए, सी वी रमन। ठीक है, सी वी रमन बहुत बड़े वैज्ञानिक थे, उनके नाम पे ये मनाया जाता है विज्ञान दिवस। अच्छा, बाईस अप्रैल को हम मनाते हैं हमारी पृथ्वी का दिवस और अट्ठारह अप्रैल को मनाते हैं विश्व विरासत दिवस, छः अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस और बाईस मार्च को मनाते हैं विश्व जल दिवस। ये उल्टा लिखा हुआ है। आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। औरतों का दिन किस दिन होता है? आठ मार्च को। और हमारे जल का बाईस मार्च को। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस, हमारे पर्यावरण को अच्छा करने के लिए। इक्कीस जून को मनाते हैं हम योग दिवस। ये तो अभी शुरू कराया ना मोदी जी ने कुछ सालों से।
और पंद्रह अगस्त को तो आप सब जानते ही है, पंद्रह अगस्त को क्या मनाते हैं बताओ? अभी बताया था मैंने। वेरी गुड, बहुत बिल्कुल ठीक कह रहे हो, हम मनाते हैं स्वतंत्रता दिवस। स्वतंत्रता, ठीक है, इस तरीके से लिखेंगे, स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। और 26 नवंबर को मनाते हैं संविधान दिवस, क्योंकि बी आर अंबेडकर ने महान योगदान दिया था, उनकी याद में हम 26 नवंबर को मनाते हैं। और 14 नवंबर को मनाते हैं बाल दिवस, 10 दिसंबर को मनाते हैं विश्व मानव अधिकार दिवस और 23 दिसंबर को मनाते हैं किसान दिवस। ठीक है बच्चों, और पृथ्वी दिवस हमारा 23 अप्रैल को होता है, ये हमने पढ़ लिया। उनतीस अप्रैल को, हाँ ये रह गया, उनतीस अप्रैल को मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस। देखो डांस का भी दिन होता है। और 22 जुलाई को राष्ट्रीय आम दिवस, खाने वाले आम है ये। और खेल दिवस बताओ कब मनाते हैं? खेल दिवस मनाते हैं हम 6 अप्रैल को खेल दिवस मनाते हैं। और 18 अप्रैल को मनाते हैं विश्व विरासत दिवस, है ना, पूरे विश्व की जो विरासतें हैं, जैसे बिल्डिंग है, इस तरीके की चीज़ें, उसके लिए मनाते हैं हम 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस। ठीक है बच्चों, अब देखो यहाँ पे भी एक खाली स्थान है, यहाँ पे है चौदह नवंबर को हम बाल दिवस मनाते हैं। और किसका जन्मदिन होता है बताओ? चाचा नेहरू का, नेहरू का जन्म दिवस। ठीक है, तो आप यहाँ पे क्या लिख लोगे? नेहरू जन्म दिवस। ठीक है बच्चों, तो ये थी आपकी बहुत ही आसान सी आज की वर्कशीट, है ना। और अगर आपको वीडियो से हेल्प मिली है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करा करो बच्चों। ठीक है, और आपके ना कमेंट का मुझे बड़ा वेट रहता है, आप कमेंट भी लिख दोगे तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा। धन्यवाद बच्चों।